दोस्तों, यह है सैमसंग का एक पावर बैंक है जो कि ख़राब हो गया है, इसकी बैटरी ख़राब हो गई है। काफ़ी मुश्किल होता है इसको खोलना, इसके लिए मैंने पहले से ही खोल के रखा है और इस काफ़ी दिनों से ये फेंका हुआ था। इसकी बैटरी हमने एक बार रिपेयर की थी, लिथियम बैटरी रिपेयरिंग का मैंने वीडियो भी डाला हुआ है, आप ज़रूर जाके देखो। कोई भी आप लिथियम बैटरी उससे रिपेयर कर सकते हो। और ये है इसका बोर्ड, रेगुलेटर बोर्ड है इसका, यानी ऑटो कट हो जाती है, ओवरचार्ज नहीं हो पाती है इस सर्किट के रहते। ये इसका डिजिटल बोर्ड है, इसमें रेगुलेटर आईसी लगा हुआ है, ये आप देख पा रहे हो। काफ़ी स्टैंडर्ड आईसी है और ये काफ़ी अच्छा बोर्ड है। जो मार्केट में अवेलेबल बोर्ड है उससे ज़्यादा अच्छा बेट, ये बेटर परफॉर्मेंस देने वाली बोर्ड है। ये बोर्ड अच्छा है और इस बोर्ड के रहते हम लोग कोई भी बैटरी लगाएंगे तो हमारा मोबाइल सेफ है। ये आप देख पा रहे हो, इसमें चिप लगा हुआ है और ये बटन है, इसमें बटन इसमें एलईडी के लिए दिया हुआ है। काफ़ी दिनों तक ये पावर बैंक का हमने उपयोग किया, उसके बाद ये ख़राब हो गया क्योंकि इसकी बैटरी ख़राब हो गई। इसका ये प्लस और ये माइनस पॉइंट है, प्लस माइनस पॉइंट, माइनस पे अभी ब्लू तार सोल्डिंग किया हुआ है। और ये इसकी लिथियम बैटरी है, इसमें छः पीस लिथियम बैटरी थी जो कि सारे बैटरी एक साथ ही ख़राब हो गई। चलिए एक बार इसका वोल्टेज भी नाप के देख लेते हैं कि अभी इस बैटरी का वोल्टेज कितना आ रहा है। तो माइनस पोल पे माइनस और प्लस पोल पे प्लस लगाएंगे। ये आप देख पा रहे हैं जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट, यानी एक वोल्ट भी नहीं दे रहा है, हाफ वोल्ट भी से भी कम वोल्टेज दे रहा है। ये डिजिटल मीटर को हमने बीस वोल्ट पे सेट किया है। दोस्तों, हमने डिजिटल मल्टीमीटर पे अभी वीडियो डाला है, अगर आप डिजिटल मल्टीमीटर को, को यदि आप यूज करना सीखना चाहते हो तो वो वीडियो हमारा ज़रूर देखो। काफ़ी अच्छा वीडियो हमने बनाया है और उसमें सारा डिटेल आपको मिल जाएगा कि आप डिजिटल मल्टीमीटर का उपयोग कैसे करोगे। ये इसमें तीन आउटपुट है, तीन यूएसबी आउटपुट है और एक इनपुट है जिससे हम लोग चार्ज करेंगे। और ये है बैटरी। ये लिक्विड बैटरी आपको तीस से चालीस रुपया में आपको मार्केट में अवेलेबल है। अगर आप बड़े दुकान में जाओगे तो ये तीस रुपया में ही मिल जाएगा और यदि छोटे रिटेलर के पास जाओगे तो शायद वो पैंतीस चालीस रुपया ले ले। बट ये लिथियम बैटरी से तो काफ़ी सस्ता है क्योंकि लिथियम बैटरी एक पीस का डेढ़ सौ रुपया दाम है। इसमें प्लस माइनस पहले से ही अंकित रहता है, आपको कुछ भी नहीं करना है। ये आप देख लो थ्री पॉइंट एट वोल्ट की हमारी मोबाइल की बैटरी होती है और ये हमें शो कर रहा है थ्री पॉइंट एट सेवन, यानी थ्री पॉइंट एट पक्का शो कर रहा है। यदि हम डायरेक्ट भी इससे चार्ज करेंगे तो हमारा मोबाइल का बैटरी ख़राब नहीं होगा। ये प्लस और माइनस है।
हमें करना क्या है, हमें इस बोर्ड को पहले तो बोर्ड को फिट कर लेते हैं। ये क्लिप की सहायता से इसमें सेट किया गया है, ये क्लिप की सहायता से सेट किया गया है इसमें। इसको दबा के फिट कर लेंगे। ये क्लिक के साथ आवाज़ करने के साथ ही ये फिट हो जाती है। इसमें कोई नट बोल्टू नहीं लगा हुआ है, ये सिर्फ प्लास्टिक के क्लिप के सहारे इस पर फिट रहता है। अभी तक ये सेट नहीं हो पाया अच्छे से, ये ज़ोर से दबाने से सेट हो जाएगा। तो इसमें करना क्या है, हमें बोर्ड में हमें एक और तार जोड़ना पड़ेगा प्लस पे, माइनस पे ऑलरेडी तार इसमें जुड़ा हुआ है। तो चलिए एक लाल तार हम लोग सोल्डिंग कर लेते हैं बोर्ड में, ताकि ये हमें पता भी चले कि ये प्लस वायर है। प्लस वायर के लिए हमेशा आपको भी लाल वायर का ही उपयोग करना चाहिए ताकि कोई गलती ना हो, क्योंकि एक गलती से इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स या सर्किट ख़राब हो जाता है। इलेक्ट्रिकल्स और इलेक्ट्रॉनिक में गलती करना बहुत महंगा साबित होता है। जैसे कि ये डिजिटल मल्टीमीटर है, यदि एक गलती करोगे आप तो ये पूरा मल्टीमीटर ख़राब हो जाएगा। तो प्लस पे इस लाल वायर को, बैटरी के प्लस पोल पे लाल वायर को जोड़ लेते हैं सबसे पहले। इस पर सोल्डिंग करना थोड़ा मुश्किल होता है, बट सोल्डिंग हो जाता है, ऐसा नहीं है, क्योंकि इसका पोल रांगा का ही बना हुआ रहता है और रांगा पे सोल्डिंग करना बहुत आसान है। ये हो गया सोल्डिंग। और ये माइनस वायर के लिए हमने ब्लू तार का उपयोग किया है, जो कि ऑलरेडी इस बोर्ड में लगा हुआ ही था। तो इसको भी अच्छे से सोल्डिंग कर लेंगे। पहले वायर को हम ट्विस्ट कर लेते हैं एक बार सोल्डिंग आयरन से रांगा लगा के, और उसके बाद बैटरी पे जोड़ेंगे, क्योंकि बैटरी को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, क्योंकि बैटरी को यदि आप ज़्यादा गर्म करोगे सोल्डर से तो हो सकता है कि भीतर जो प्लेट के साथ इसका कनेक्ट किया हुआ है कनेक्शन, वो भी सोल्डिंग के द्वारा ही किया जाता है, तो वो अगर टूट गया तो ये काम करना ही बंद कर देगा। इसलिए बैटरी को झटके से सोल्डिंग करना है। अब हमें प्लस का जो निशान बना हुआ है बोर्ड में, उस पर हमें लाल तार को जोड़ देना है, यानी बैटरी के लाल तार को जोड़ देना है।
बोर्ड को भी ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे क्योंकि बहुत छोटी चिप ऐसी लगी हुई है, यदि हम ज़्यादा गर्म करते हैं तो वो ऐसी ख़राब हो जाएगा। ये सोल्डिंग हो गया। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं तो ज़रूर करो सब्सक्राइब हमारे चैनल को, क्योंकि टेक्निकल वीडियो आपको इस पर हमेशा देखने को मिलेगा। ये बोर्ड को अब अच्छे से फिट कर देता हूँ। ये हो गया कंप्लीट, ये आप देख पा रहे हो। अब पहले की जैस पहले के जैसा ही जब इसमें हम करंट देंगे तो ये चार्ज हो जाएगा और इसके आउटपुट से यूएसबी के द्वारा जब हम करंट लेंगे तो वहाँ से हमें चार्जिंग के लिए वोल्टेज मिलेगा। ये आप देख पा रहे हो 3.80 वोल्ट ये बैटरी थी जो कि 3.9 वोल्ट चार्जिंग के टाइम में शो कर रहा है। दोस्तों, अभी हमने आयरन रिपेयरिंग पे भी वीडियो डाला है, आप ज़रूर देखो। लाइट वेट आयरन पे हमने वीडियो डाला है। ये प्लस माइनस पे बैटरी चार्ज हो रही है, 4.12 वोल्ट शो कर रहा है। अब चार्जिंग में लगा हुआ है अभी 4.12 वोल्ट, आप देख पा रहे हो 4.11212 वोल्ट हमें शो कर रहा है। तो चलिए एक बार मोबाइल को भी चेक करता हूँ कि चार्ज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये देखिए, हमने एक मोबाइल लिया। आप कोई भी मोबाइल इसमें चार्ज कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आपको इस पर कोई सस्ता मोबाइल चार्ज करना, ऐसा नहीं है। ये मोबाइल इस पावर बैंक के सर्किट के रहते कभी भी ख़राब नहीं होगा आपका, ये बिल्कुल सेफली चार्ज करती है। ये आप देख पा रहे हो चार्ज हो रहा है मोबाइल, इसमें कुछ भी हिडन नहीं है। हमने लिथियम बैटरी की जगह ये लिक्विड बैटरी लगा दिया, बस इससे कुछ भी फ़र्क पड़ना नहीं है। हाँ, बैकअप हो सकता है कि थोड़ा कम दे, बट ये काम करेगा और काफ़ी सस्ते में निपट जाएगा। तो दोस्तों, आपको और कौन से मैटर पे वीडियो चाहिए, कौन से टॉपिक पे, आप ज़रूर हमें बताओ, मैं उस टॉपिक पे ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को ज़रूर करो सब्सक्राइब, लाइक करो, शेयर करो, दोस्तों में भी शेयर करो ताकि उसे भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। अगर उसके घर पे भी पावर बैंक ख़राब है तो वो इस वीडियो को देख के आसानी से रिपेयर कर सकता है। इसको इस तरह करके फिट कर देना है। चूँकि बैटरी थोड़ी मोटी है तो ये अच्छे से सेट नहीं हो रहा है, बट इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसे आप टेप के द्वारा भी साट के काम चला सकते हो या फिर इसके अंदर का रबड़ को निकाल देने से भी ये फिट हो जाएगा।
ये आप देख पा रहे हो, ये सेट हो गया है। खोलने के क्रम में ये इसका क्लिप टूट जाता है, इसके लिए अच्छे से फिट नहीं हो रहा है, बट इसे टेप के द्वारा या फिर किसी भी चीज़ से आप बांध के इसका उपयोग कर सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर करो, करो सब्सक्राइब। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करो, शेयर करो। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं उसका जवाब देने का बिल्कुल प्रयास करूँगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के एक बार फिर से धन्यवाद।